नमस्कार दोस्तों, हम हैं Creative Architects और स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज का जो प्लान है हमने डिज़ाइन किया हुआ है हमारे क्लाइंट मयंक पांडे जी के लिए, जो कि हल्द्वानी उत्तराखंड के रहने वाले हैं। दोस्तों, बात करूं अगर इस प्लान की टोटल एरिया की तो 2100 स्क्वायर फीट में बना हुआ ये प्लान है। और वहीं बात करूं अगर इसकी डायमेंशंस की तो 30 बाय 70 फीट की डायमेंशंस इसमें आपको देखने को मिल जाती है। और वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि अगर आपने अभी तक हमारी पुरानी वीडियोस नहीं देखी हैं तो ज़रूर देख लीजिए, क्या पता कौन सा घर आपके सपनों का घर हो। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों, ये है आपकी मेन एंट्री। इसी के बगल में हमने लैंडस्केपिंग भी की हुई है, आप अपने हिसाब से भी लैंडस्केपिंग दोस्तों यहाँ कर सकते हो। बाकी जैसा कि मैंने बताया, यह है आपकी मेन एंट्री और यहाँ से जैसे आप अंदर जाते हैं आपको देखने को मिलता है फ्रंट ओपन। दोस्तों, सामने हमने पोर्च भी दिया हुआ है, वहाँ पर भी आप अपनी कार पार्क कर सकते हो। और बाकी ये फ्रंट ओपन है, यहाँ पर फिलहाल हमने थोड़ा गार्डनिंग की हुई है। अगर आपको ये नहीं करनी हो तो आप यहाँ पर भी अपनी एक कार आसानी से पार्क कर सकते हो। दोस्तों, इस प्लान के अंदर हमने चारों तरफ से सेटबैक छोड़ा हुआ है ताकि अच्छा वेंटिलेशन मिल सके। यह है आपका साइड सेटबैक जो कि 2 फीट वाइड हमने छोड़ा हुआ है। दोस्तों, अगर फ्यूचर में आपके घर के पास कोई घर भी बनता है तो सेटबैक से इसमें आपको वेंटिलेशन की कोई भी समस्या नहीं होगी। यह है दोस्तों आपका दूसरी साइड का सेटबैक जो कि 3 फीट वाइड आपको देखने को मिल जाता है। दोस्तों, इसी में हमने पीछे एक एंट्री भी दी हुई है जो कि आपकी डायरेक्ट एक्सेस कराएगी अपने लॉबी एरिया की ओर, वो भी मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। यह है दोस्तों वो एंट्री। अब मैं आपको एक बार रियर सेटबैक भी दिखा देता हूँ। यह है दोस्तों आपका रियर सेटबैक का एरिया जो कि 3 फीट वाइड हमने छोड़ा हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। यह है दोस्तों आपका पोर्च। दोस्तों, यहाँ पर आप अपनी कार आसानी से पार्क कर सकते हो। बात करूं अगर इसकी डायमेंशंस की तो 11 बाय सवा तेरह फीट का हमने रखा हुआ है। बाकी ये आपकी एंट्री है, यहाँ से जैसे आप एक्सेस करते हो आपको देखने को मिलता है काफ़ी खूबसूरत सा ड्राइंग रूम। दोस्तों, बात करूं अगर इस ड्राइंग रूम की डायमेंशंस की तो साढ़े ग्यारह बाई चौदह फीट की हमने रखी हुई है। काफ़ी स्पेसियस दोस्तों यहाँ पर आपको ड्राइंग रूम देखने को मिल जाता है। यहाँ से जैसे आप आगे बढ़ते हो तो राइट साइड में आपको देखने को मिलेगा एक कॉमन वॉशरूम। यह है दोस्तों आपका वॉशरूम का एरिया। बात करूं अगर इसकी डायमेंशंस की तो सवा छः बाय पौने आठ फीट का ये हमने रखा हुआ है। वेंटिलेशन के लिए दोस्तों इसमें भी विंडो दी हुई है। काफ़ी स्पेशियस दोस्तों आपको वॉशरूम भी यहाँ पर देखने को मिल जाता है। दोस्तों, यहाँ पर सामने हमने एक वैनिटी भी दी हुई है ताकि हाथ धोने में कोई भी दिक्कत ना हो। और उसी से जैसे आप आगे बढ़ते हो आपको देखने को मिलता है डाइनिंग कम लॉबी एरिया। दोस्तों, यहाँ पर हमने साइड में थोड़ा सोफा प्लेस कर कर भी दिखाया हुआ है। और यह है आपका पूजा घर। दोस्तों, बात करूं अगर इसकी डायमेंशंस की तो सवा चार बाई सवा चार फीट का पूजा घर हमने रखा हुआ है। और बात करूं अगर लॉबी और डाइनिंग एरिया की डायमेंशंस की तो पौने तेईस बाय बारह फीट की आपको ये देखने को मिल जाएगी। और सामने टीवी यूनिट आप देख ही पा रहे होंगे। अब मैं लेकर चलता हूं आपको किचन की ओर।
यह है दोस्तों आपका किचन का एरिया। दोस्तों सवा छः बाय सवा नौ फीट का किचन हमने यहाँ पर दिया हुआ है और ये जो आप डोर देख पा रहे हो ये आपकी एक्सेस कराएगा स्टोर रूम में। सवा चार बाय पौने पाँच फीट का स्टोर रूम भी आपको इस प्लान में देखने को मिल जाता है। दोस्तों यह है आपकी एंट्री जिसकी मैं आपसे बात कर रहा था, जो कि आपको सेटबैक से इधर सीधा एंट्री मिल जाती है। दोस्तों ग्राउंड फ्लोर पर आपको देखने को मिलेंगे दो बेडरूम्स। तो चलिए चलते हैं बेडरूम नंबर वन की ओर। यह है आपका बेडरूम नंबर वन। बात करूं अगर इसकी डायमेंशंस की तो साढ़े ग्यारह बाय साढ़े बारह फीट का ये आपको देखने को मिल जाता है। वेंटिलेशन के दोस्तों यहाँ पर भी विंडोज हमने दी हुई हैं। यह है आपका ड्रेस का एरिया और यहीं से आप एक्सेस कर पाओगे अपना अटैच्ड वॉशरूम की ओर। दोस्तों बात करूं अगर वॉशरूम की डायमेंशंस की तो सात बाई चार फीट का वॉशरूम आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है और वेंटिलेशन के लिए यहाँ पर भी हमने विंडो दी हुई है। दोस्तों अगर आपको अभी तक वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को जरूर लाइक कर देना और शेयर करना भी मत भूलना। अब मैं लेकर चलूंगा आपको बेडरूम नंबर टू की ओर। बाकी यहाँ पर आप सीटिंग भी आसानी से कर सकते हो। दोस्तों इसी के जस्ट बगल में हमने बेडरूम नंबर टू रखा हुआ है। यह है आपका बेडरूम नंबर टू। बात करूं अगर इसकी डायमेंशंस की तो 11 बाय पौने सत्रह फीट का ये हमने रखा हुआ है। काफ़ी स्पेसेस दोस्तों आपको ये बेडरूम देखने को मिल जाएगा। हालांकि एक बेसिक बेडरूम है और यहाँ पर हमने एक वार्डरोब और टीवी यूनिट भी प्लेस कर कर दिखाई हुई है। तो दोस्तों ये था आपका ग्राउंड फ्लोर का प्लान। तो चलिए अब मैं लेकर चलता हूँ आपको फर्स्ट फ्लोर की ओर। दोस्तों बाहर से ही आपको स्टेयर्स देखने को मिल जाएगी। काफ़ी खूबसूरत स्टेयर्स दोस्तों हमने इस घर के अंदर लगाई हुई है, जैसा कि आप अभी अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हो। साथ ही में आपको स्टील रेलिंग भी देखने को मिल जाती है। दोस्तों सामने आप ग्लेजिंग देख पा रहे होंगे ताकि घर में लाइटिंग अच्छी से बनी रहे, ये हमने इसलिए यहाँ पर दी हुई है। दोस्तों सामने से आप एंटर कर पाओगे अपना अंदर घर की ओर। उससे पहले मैं आपको एक बार ओपन टेरेस दिखा देता हूँ। दोस्तों जैसे आप यहाँ से आगे बढ़ते हो आपको देखने को मिलता है एक ओपन टेरेस। बात करूँ अगर इसकी डायमेंशंस की तो सवा बारह बाय नौ फीट का ये हमने रखा हुआ है। जैसा कि आप अभी देख पा रहे हो काफ़ी खूबसूरत दोस्तों ये लगने वाला है। और यह है आपकी एंट्री। यहाँ से जैसे आप अंदर एंटर करते हो आप पहुंच जाते हो सीधा मास्टर बेडरूम की ओर। दोस्तों यह है इस प्लान का मास्टर बेडरूम। काफ़ी खूबसूरत ये देखने में लग रहा है। आपको एक कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इससे जैसे आप आगे बढ़ते हो आपको देखने को मिलता है एक वॉशरूम। दोस्तों यह है आपका वॉशरूम का एरिया। बात करूं अगर इसकी डायमेंशंस की तो छः बाय साढ़े सात फीट का आपको देखने को मिल जाएगा। वेंटिलेशन के लिए इसमें भी हमने विंडो दी हुई है। दोस्तों जो बेडरूम की डायमेंशंस है वो ग्यारह बाय चौदह फीट की आपको देखने को मिल जाती है। और दोस्तों काफ़ी बड़ा वार्डरोब भी हमने यहाँ पर दिया हुआ है। आप स्टेयर्स के सामने से भी यहाँ पर एंट्री कर सकते हो। यह है आपकी दूसरी एंट्री दोस्तों।
और इसी के जस्ट बगल में एक और एंट्री आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ से जैसे आप अंदर एंटर करोगे तो आपको देखने को मिलेगा दोस्तों सिटिंग एरिया। ये आपका सिटिंग एरिया है, 11 बाई 12 फीट की इसकी डायमेंशन है। वेंटिलेशन के लिए विंडो इसमें भी हमने दी हुई है। यहाँ से जैसे ही आप आगे बढ़ोगे तो आपको डाइनिंग एरिया देखने को मिल जाएगा। पौने आठ बाई पंद्रह फीट का ये हमने रखा हुआ है और यहीं से दोस्तों आप एक्सेस कर पाओगे अपने बेडरूम्स किचन की ओर। तो सबसे पहले मैं आपको एक बार किचन भी दिखा देता हूँ। यह है दोस्तों आपका किचन, सात बाई सवा नौ फीट का ये आपको देखने को मिल जाता है और वेंटिलेशन के लिए भी काफ़ी बड़ी विंडो भी हमने यहाँ पर दी हुई है। दोस्तों अब मैं लेकर चलूँगा आपको कॉमन वॉशरूम की ओर। यह है आपका कॉमन वॉशरूम का एरिया। बात करूं अगर इसकी डायमेंशंस की तो छः बाय सवा सात फीट का ये हमने रखा हुआ है और इसमें भी वेंटिलेशन के लिए हमने विंडो दी हुई है। अब मैं लेकर चलता हूं आपको बेडरूम की ओर। दोस्तों ये ऊपर का बेडरूम नंबर टू है, तो चलिए ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यह है आपका बेडरूम नंबर टू, ग्यारह बाय पौने सत्रह फीट का ये हमने रखा हुआ है। काफ़ी स्पेशियस दोस्तों बेडरूम है और ये एक बेसिक बेडरूम है। काफ़ी बड़ी वार्डरोब भी यहाँ पर हमने प्लेस कर कर दिखाई हुई है। अब मैं लेकर चलूँगा आपको बेडरूम नंबर थ्री की ओर, जो कि फर्स्ट फ्लोर का बेडरूम नंबर थ्री है और टोटल में अगर बात करूँ तो बेडरूम नंबर फाइव है ये। तो दोस्तों यह है आपका बेडरूम नंबर थ्री, साढ़े ग्यारह बाय साढ़े बारह फीट की इसकी डायमेंशंस है और दोस्तों इसमें ड्रेस प्लस वॉशरूम आपको अटैच देखने को मिल जाता है। दोस्तों बात करूँ अगर वॉशरूम की डायमेंशंस की तो सात बाय चार फीट का हमने वॉशरूम रखा हुआ है। इसमें भी वेंटिलेशन के लिए आपको विंडो देखने को मिल जाती है। यह है दोस्तों आपका फर्स्ट फ्लोर का प्लान। अब मैं लेकर चलता हूं आपको टेरेस की ओर। दोस्तों आपको इस प्लान के इंटीरियर्स कैसे लगे हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। आपके कमेंट से हमें मोटिवेशन मिलता है। तो चलिए चलते हैं एक बार टेरेस की ओर। दोस्तों सामने से आपको स्टेयर्स देखने को मिल जाती हैं। सेम स्टेयर्स हमने रखी हुई हैं, साढ़े तीन फीट वाइड हमने स्टेयर्स यहाँ पर दी हुई है। दोस्तों स्टील रेलिंग आपको साथ में देखने को मिल जाएगी और सामने भी हमने ग्लेजिंग दी हुई है ताकि अच्छी लाइटिंग आपको घर के अंदर मिल सके। यहाँ से आप जैसे ही आगे बढ़ते हो आपको एक डोर देखने को मिलेगा। दोस्तों यहीं से जैसे आप बाहर एक्सेस करोगे आपको देखने को मिलता है एक ओपन टेरेस। दोस्तों यहाँ पर आप अपना थोड़ा बहुत सामान भी रख सकते हो। बाकी यहाँ से डोर से जैसे आप बाहर जाते हो आपको देखने को मिलता है एक ओपन टेरेस। फिलहाल हमने एक खाली छोड़ा हुआ है, बाकी आप अपने हिसाब से मॉडिफिकेशंस कर सकते हो। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, आपको ये कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। और दोस्तों अगर आप भी हमसे कोई प्लान बनवाना चाहते हैं तो आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी।